जय श्री हरि। Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत है। आशा करती हूँ सभी स्वस्थ होंगे। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे वो श्राप जिसके कारण सीता माता को भोगना पड़ा वनवास। एक बार सीता जी अपनी सहेलियों के साथ जनक जी के महल के बगीचे में मनोरंजन के लिए गईं। वहां पर एक वृक्ष पर उन्होंने तोते के जोड़े को देखा। दोनों आपस में बात कर रहे थे। एक ने कहा कि अयोध्या में एक सुंदर और प्रतापी कुमार है जिनका नाम Shri ram है, उनसे सीता जी का विवाह होगा। Shri ram हजार वर्षों तक इस धरती पर राज्य करेंगे। सीता और राम दोनों एक दूसरे के जीवन साथी की तरह इस धरती पर सुख से जीवन बिताएंगे। सीता ने अपना नाम सुना तो दोनों पक्षी की बात गौर से सुनने लगी। उन्हें अपने जीवन के बारे में और बातें सुनने की इच्छा हुई। सखी सहेलियों से कहकर उन्होंने दोनों पक्षी पकड़वा लिए। सीता ने उन्हें प्यार से सहलाया और कहा, भय मत करो, तुम बड़ी अच्छी बातें करते हो। यह बताओ, यह ज्ञान तुम्हें कहाँ से मिला? मुझसे डरने की जरूरत नहीं है। दोनों का डर समाप्त हुआ। वे समझ गए कि ये स्वयं सीता हैं। दोनों ने बताया कि वाल्मीकि नाम के एक महर्षि हैं, वह उनके आश्रम में रहते हैं। वाल्मीकि रोज Shri ram और सीता के जीवन की चर्चा करते हैं। उन्होंने वहीं यह सब सुना जो अब सब कंठस्थ हो गया है। सीता ने और पूछा तो तोते ने कहा, दशरथ पुत्र Shri ram शिव का धनुष भंग करेंगे और सीता उन्हें पति के रूप में स्वीकार करेंगी। तीनों लोकों में यह अद्भुत जोड़ी बनेगी। सीता पूछती जाती और तोता उसका उत्तर देते जाते। दोनों थक गए। उन्होंने सीता से कहा, यह कथा बहुत बड़ी है, कहीं माँ लगेंगे सुनाने में। दोनों उड़ने को तैयार हुए। यह देख सीता ने कहा, तुमने मेरे भावे पति के बारे में जो बताया उनके बारे में बड़ी जिज्ञासा हुई है। जब तक Shri ram आकर मेरा वरण नहीं करते, मेरे महल में तुम लोग आराम से रहकर सुख भोगो। तोती ने कहा, देवी, हम वन के प्राणी हैं, पेड़ों पर रहते सर्वत्र विचरते हैं। मैं गर्भवती हूँ, मुझे घोंसले में जाकर अपने बच्चों को जन्म देना है। सीता जी नहीं मानी। तोते ने कहा, आप जिद ना करें, जब मेरी पत्नी बच्चों को जन्म दे देगी तो मैं स्वयं आकर शेष कथा सुनाऊंगा, अभी तो हमें जाने दें। सीता ने कहा, ऐसा है तो तुम चले जाओ, लेकिन तुम्हारी पत्नी यहीं रहेगी, मैं इसे कष्ट नहीं होने दूंगी। तोते को पत्नी से बड़ा प्रेम था, वह अकेला जाने को तैयार ना था। जब तोते को लगा कि वह सीता के चंगुल से मुक्त नहीं हो सकता तो विलाप करने लगा। मुनियों ने सत्य कहा है, मौन रहना चाहिए, यदि हम कथा न कहते तो मुक्त होते। तोती अपने पति से विछोह सहन नहीं कर पा रही थी। उसने सीता से कहा, आप मुझे पति से अलग ना करें, मैं आपको श्राप दे दूंगी। सीता हंसने लगी। उन्होंने कहा, श्राप देना है तो दे दो, राजकुमारी को पक्षी के श्राप से क्या ही बिगड़ेगा। तोती ने श्राप दिया, एक गर्भवती को जिस तरह तुम उसके पति से दूर कर रही हो, उसी तरह तुम जब गर्भवती रहोगी तो तुम्हें पति का विछोह सहना पड़ेगा।
श्राप देकर तोती ने प्राण त्याग दिए। पत्नी को मरता देख तोता क्रोध में बोला, अपनी पत्नी के वचन सत्य करने के लिए मैं ईश्वर को प्रसन्न कर Shri ram के नगर में जन्म लूंगा और अपनी पत्नी का श्राप सत्य कराने का माध्यम बनूंगा। तोता बाद में अयोध्या का धोबी बना, जिसने झूठा लांछन लगाकर Shri ram को इस बात के लिए विवश किया कि वह सीता को अपने महल से निष्कासित कर दें। तो कैसी लगी आपको जानकारी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.